दोस्तों रात के समय अगर हमें बाहर निकलना पड़े और अगर हमारे पीचे कोई महिला हमारा पीचा करते हुई हमें दिखाए दे तो हम कितना जादा डर जाएंगे ये आप सोची सकते है ऐसा ही कुछ हुआ ओडिशा के एक गाउ में रात दो बजे भयानक से दिखने वाली लेकिन राज के बात ये थी कि ये कोई भूत या आत्मा नहीं थी बलकि उस गाउ के पंचायत की रच्चिवी चाल थी जिसमें इस तरह मेक अप और पायल पेंड कर ये लोग बाहर निकलते थे और इनके डर से लोग अपने गरों में ही रहते थे दरसल ये लोकडाउन के समय का टाइम है जब लोगों को घर से बाहर निकलने के लिए मना किया गया था दिन में तो पुलिस के डर से कोई बाहर नहीं निकलता था लेकिन रात को लोग बाहर गुमने निकलते थे जिने रोकने के लिए इस गाव की पंचायत ने इस तरह का खेल रचा जिसके बाद लोग गर से बाहर निकलना तो दूर गर की खिडकियों से भी दूर रहने लगे पंचात वालों ने काफी क्लियेटिव दिमाग लगाया वरना जुर्माना देने के बावज़ोद भी लोग घर से बाहर निकलते थे लेकिन इसके बाद तो रात को घर से बाहर भी नहीं दिखते थे भूतों की कहानियों में आपने सुना होगा कि भूत अक्सर रात को बाहर निकलते है इसकी वज़ेश शायद ही कोई जानता होगा लेकिन कई बार इस तरह के अजीब घटनाय रात को देखी जाती है करनाटका के एक इलाका रायचूर में ये वीडियो सामने आई जहां कुछ दोस्त एक पेट्रोल पम के पास देर रात को बड़े मना रहे थे वीडियो में सब कुछ नॉर्मल लिखाई दे रहा था लेकिन ज़रा गौर से देखिए पीछे कोई अजीब सी चीज जाते हुए कैमेरा में रेकॉर्ड हो गई स्लो मोशन में देखने पर भी वो इतनी दुन्दली दिखाई देती है कि थोड़ा समझना मुश्किल है कि वो क्या चीज है वीडियो देखने वालों का कहना है कि ये कोई आत्मा है जो कैमेरा में रेकॉर्ड हो गई क्योंकि ये ना तो कोई इंसान है और ना जानवर लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये वीडियो हैरान कर देने वाली है दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज आप उस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर लिजिए ये आपके लिए तो बिल्कुल फ्री है लेकिन इससे हमें मोटिवेशन मिलता है प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलना 36 गड में सित महा समुद के गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज के होस्टेल में रात के समय एक लड़की की जोर-जोर से हसने की डरावनी आवाज आती थी इस वीडियो में सुनाई भी दे रही है जिसे सुनकर होस्टेल में रहने वाले स्टुडेंट्स काफी डर रहे थे जब होस्टेल में जाकर देखते हैं तो वहाँ कोई नहीं दिखाय देता था इस होस्टेल में 54 स्टुडेंट्स रहते हैं जिसमें से ज़्यादा तर स्टुडेंट्स गर्मी की चुट्टी होने पर गर चले गए थे जिस दिन ये गटना भी उस दिन होस्टेल में 5 ये 6 सुडेंट्स ही थे होस्टेल में डरावनी आवाज आनी की बात कियते हुए स्टुडेंट्स ने एड्मिनिस्टेशन से शिकायत की और स्टुडेंट्स ने डर कर होस्टेल भी खाली कर दिया था इस गटना का वीडियो सोचल मीडिया पर भी वारेल हुआ, पुलिस की टीम जान्स करने मौके पर पहुंची थी और पुलिस की मौजूदगी में भी आवाज रुकी नहीं किसी की भी हिमत ही नहीं कि वो उस कमरे में अंदर जाए और उन्हें वीडियो की चान्बिन करके कहा कि यह अफवा हो सकती है और पुलिस इस मामले की जांच कर रही है लेकिन असलियत में पुलिस को इस बात की वज़ नहीं पता चली आपको क्या लगता है यह मजाख है या फ आप पेसाब करने को इतना जोर से लाती है एक रहाईशी इलके के पास एक जानवर के फुट प्रिंट्स देखे गए जिसके बाद अनिमल एक्सपर्स को बुलाया गया जिनका कहना है कि यह किसी माउंटन लाइन के पेरों के निशान है उस इलके में इस लाइन का होने का उ जखुआ इसलिए उन्होंने वहाँ एक कैमेरा लगाया जिसमें अलग अलग जानवर जैसे डियर रकून और टर्की जैसे जानवर देखे गए लेकिन इनी फोटोस के बीच एक बहुत ही अजीब सा फोटो भी इस कैमेरे में रेकॉर्ड हुआ जिसे देखने पर फोटो में किसी इंसान की तरह दिखने वाला जीव नजर आता है लेकिन उसका चेहरा और हाथ इंसानों से काफी अलग दिखाए देते है इसका मूँ भी इंसानों से काफी अलग था लोगों का कहना है कि इस जगए कैमेरा लगे होने की बात कई लोगों को पता थी और उन्हें से किसी का प्रैंक था या सच में वहाँ कुछ ऐसा था जो अभी तक किसी को नहीं पता एक और काफी रहसे में वीडियो घर के बाहर लगे सीसी टीवी कैमरे में रेकॉड हुई जिसमें एक बर्ड उड़ता हुआ कैमरे के सामने नजर आता है लेकिन ये बहुत ही मिस्चेरियस तरीक के मालिक को ही पता थी और उसने कहा कि दरसल कैमरे के शेटर स्पीड और इस बर्ड के पंग खिलाने की स्पीड एक हो गई जिससे देखने पर ऐसा लगा जैसे कि ये बर्ड हवा में बिना पंग चलाए उड़ रहा है जोस मारियोरीस कैस्टिलो नामक एक टिक टॉक यूजर है जो अपने कई सारे अलग-अलग एडवेंचरस वीडियोज रेकॉर्ड करके अपलोड करते है जिसमें वो माउंटेंड बाइकिंग करते हुए देखे जा सकते है उनके लिए ये आम दिन था जिसमें वो रात के समय अपने दोस्तों के साथ एक पहाड की डलां से अपने बाइक पर आ रहे थे और वीडियो भी साथ में रेकॉर्ड कर रहे थे अंदर में जहां कुछ भी साफ नजर नहीं आ रहा था और तभी जोस के कैमरा में कुछ ऐसा हुआ जो आपके होश उड़ा देगा इस वीडियो में शुरू में सब नॉर्मल ता लेकिन कुछ देर बाद इस वीडियो को स्लो करके देखने पर कुछ अजिफ सा इसमें दिखाई देता है जैसे कोई काले कपड़ों में रास्तों के बीच में एक जीव नजर आता है जोस और उसके दोस्तों को उस समय कुछ भी पता नहीं चला लेकिन बाद में उन्होंने वीडियो देखा तो उन्हें विश्वासी नहीं हुआ कि वो उस जीव के इतने करिब थे यह कोई जीव था या कोई आत्मा किसी को नहीं पता लेकिन इस वीडियो का प्रोसेस करने के प्रैली के दोरान रेकॉर्ड की गई ये वीडियो काफी वाइरल हुई इस वीडियो में एक आदमें देखा जा सकता है जो बहुत अजीव तरह से इधर उदर देख रहा है येकर अजीव बात ये थी कि इसके आँखे समय समय पर छोटी और बड़ी हो रहे थी इंसानों मे तो ऐसा करना मुम्किन नहीं है इस वीडियो के वाइरल होने के बाद कई लोगों का ये कहना है कि ये प्राइम रेप्टैल की एक प्रजाती है जो एक जमाने में इंसानों के बीच रहा करते थे इसके बाद दो सवाल उड़ते है कि क्या ये इसी कोई प्रजाती हमारे गया है दोस्तों विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो विडियो के नीचे लाल बटन है उस पर क्लिक करके सबस्क्राइब कर दो और वाजव…वले को क्लिक करके और वाले option को select कर दो प्लीज subscribe करना ना भूलना